हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Pharmaceutics का practical का Syllabus बताने वाला हूं, जो कि पीसीआई के द्वारा न्यू Syllabus जारी किया गया है। जैसे कि आपके थ्योरेटिकल एग्जामिनेशन के Syllabus हैं, वैसे ही आपका practical का भी Syllabus है, ठीक है। तो ये Pharmaceutics का Syllabus है, इसी में से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। यहीं पर से जो एक्सपेरिमेंट दिए हुए वही एक्सपेरिमेंट आपसे करवाया जाएगा, यही चीज़ों के फॉर्मुलेशन के बारे में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। सबसे पहला हमारा क्या है, प्रैक्टिकल्स में यहाँ से Syllabus है हमारा, देख लीजिए। तो क्या है पहला, handling and referring the official references, जैसे कि फार्माकोपिया, फॉर्मुलरीज। तो फार्माकोपिया क्या है ये याद होना चाहिए, फार्माकोपिया कितने टाइप्स के होते हैं ये पता होना चाहिए। और फिर क्या कहते हैं फार्माकोपिया कौन कौन, कुछ देशों के फार्माकोपिया का नाम याद रख लीजिए, पर फॉर्मुलरीज क्या है ये सब थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, ठीक है। अब मेन तो यहाँ से है, formulation of following dosage form as per monograph standard and dispensing with appropriate packaging and labelling. मतलब कि कुछ फॉर्मुलेशंस बनाने हैं, है ना, एज पर मोनोग्राफ, जैसे कि लिक्विड ओरल में हो गया, जैसे सिंपल सिरप हो गया, फिर हो गया पिपराजिन सिट्रेट एलिक्सर, फिर एक्वस आयोडीन सॉल्यूशन, है ना, ये सब चीज़ें। फिर इमल्सन की बात करते हैं तो castor oil emulsion, cod liver oil emulsion आपको बनाना आना चाहिए फॉर्मुलेशन। सस्पेंशन में बात करेंगे केलामाइन लोशन और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हाइड्रोक्साइड मिक्सचर हो गया। फिर आपका ऑइंटमेंट में हो जाता है सिंपल ऑइंटमेंट बेस और सल्फर ऑइंटमेंट, है ना। फिर क्रीम में आ गया सेट्रीमिड क्रीम, है ना। फिर होता है जेल, जेल में हो गया सोडियम एलिग्नेट जेल। फिर आपके लिनमेंट में आपका हो गया टर्पेंटाइन लिनमेंट, है ना। उसके बाद हो गया वाइट लिनमेंट बीपीसी, ओके। फिर ड्राई पाउडर में हो गया effervescent powder granule, dusting powder, ये सब चीज़ों का फॉर्मुलेशन आपको देखना है। स्टेराइल इंजेक्शन में हो गया normal saline, calcium gluconate injection, ये सब चीज़ें हो गई। हार्ड जिलेटिन कैप्सूल में हो गया टेट्रासाइक्लिन कैप्सूल्स वगैरह। और टैबलेट की बात करते हैं तो पैरासीटामोल टैबलेट वगैरह, ठीक है। अब बात करते हैं जो formulation of at least five commonly used cosmetic preparation, पांच वो कॉस्मेटिक प्रिपरेशन जो कि अक्सर एक्सपेरिमेंट में यही करवाए जाते हैं कि पांच गो, जैसे कि उसमें से कोई भी कोल्ड क्रीम बोल देगा बनाने के लिए, या तो शैम्पू बोल देगा, या तो लोशन, या तो टूथपेस्ट, ये सब चीज़ें बनाने के लिए आपको बोला जा सकता है, ठीक है। Demonstration of various stages of tablet manufacturing processes, tablet के मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का अलग अलग जो भी मेथड है और जो भी स्टेजेस है उसके बारे में थोड़ा बहुत पूछा जा सकता है आपसे। Appropriate method of uses and storage of all dosage forms including special doses such as different types of inhalers, spacers, insulin pens, ये सब चीज़ों के बारे में भी थोड़ा बहुत मेथड ऑफ यूजेज, कैसे यूज़ किया जाता है, ये सब चीज़ों को स्टोर कैसे किया जाता है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। फिर है demonstration of quality control test, QC test होता है ना, quality control test and evolution of common dosage forms, जैसे कि tablet, capsule, emulsion, sterile injections, As per the monograph, monograph के according tablet, capsule, emulsion, sterile injection वगैरह का आपको क्या पता होना चाहिए, थोड़ा बहुत इवेल्युएशन, कैसे इवेल्युएट करते हैं, क्या इवेल्युएशन होता है इस सब का, ठीक है। तो Pharmaceutics में देखिए कोई भी सब्जेक्ट का practical हो ना तो आपको जनरली उस Syllabus के बारे में पता होना चाहिए, क्या Syllabus है, क्या आइडिया होता है, थोड़ा बहुत, ज़्यादा भी बहुत ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आराम से हो जाएगा। Practical में उतना कोई टेंशन वाली बात नहीं होती, यही सब चीज़ें पूछी जाएगी। फार्माकोपिया आपको पता होना चाहिए, फॉर्मुलेशन से आपको थोड़ा बहुत आइडिया रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर ये फॉर्मुलेशन भी आपको पूछा जा सकता है, और सब कुछ नहीं है, बस इतना ही है, ठीक है। चलिए I hope कि आपको Pharmaceutics के practical में भी अब कोई दिक्कत नहीं रही होगी, है ना। अब हम लोग सारे सब्जेक्ट के Syllabus का आपको आ, practical का वीडियो बना दिए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर लेंगे। एक अलग से आपका D pharma first year practicals नाम से Syllabus बना हुआ है, है ना। उस Syllabus को लेकर के हमने क्या कहते हैं बना, उस सारे सब्जेक्ट के Syllabus को लेकर के हमने वीडियो बना दिया है। अब कब तक practical हो सकता है तो अगले दो तीन दिन में आपको डेट मिल जाएगा, या फिर ये वीडियो जब तक आपको पहुंच रही होगी तब तक हो सके डेट आ चुकी होगी, क्योंकि ये वीडियो पहले शूट हो रही है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.